वहाँ पे लोग नहीं आते। और लोग क्यों नहीं आते? क्योंकि वो इनविटेशन नहीं होता। मैंने कई बार देखा, अभी मैं एक होम मीटिंग करने, वो बोले हमें मालूम ही नहीं किस लिए बुलाया गया हमको, है ना, आप आ जाइए हमारे घर पे, बस आप आ जाओ। वो क्या है, कुछ नहीं है, आके पता लगेगा आपको, ये सस्पेंस रखने की जरूरत नहीं है। अच्छा पाँच मिनट के लिए आ जाओ। मतलब कई बार मैंने भी देखा कि अच्छा आप, वो कह रहे हैं मैं बिजी हूँ, अच्छा कोई बात नहीं पाँच मिनट के लिए आ जाओ। पाँच मिनट में होम मीटिंग में क्या होगा, कुछ नहीं होगा। तो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो नया बंदा है उसको इनविटेशन बताया जाए कि भाई अगर आपने सपोज हेल्थ वर्कशॉप रखा है, आप उनको बताइए कि आप जिनको कॉल करिए उनको बोलिए कि जी हमने अपने घर में एक हेल्थ आयुर्वेदा के ऊपर हेल्थ वर्कशॉप रखा है, एक एक्सपर्ट आएँगे और आपको हेल्थ के आजकल जो लाइफस्टाइल प्रॉब्लम है उनके बारे में जानकारी देंगे और किस तरह से आयुर्वेदा द्वारा हम स्वस्थ रह सकते हैं। और इसमें जो है आ, करीब एक घंटे का समय लगेगा। तो इस तो इस इस तरीके से पहले से बताइए, डरिए मत भाई। जिसके पास एक घंटे का समय होगा वो आएगा, जिसके पास एक घंटे का समय नहीं होगा वो नहीं आएगा। यस, मगर वो पाँच मिनट के लिए बुलाने के लिए कोई फायदा नहीं है ना। ये बहुत जरूरी है। अगर आपने ब्यूटी वर्कशॉप रखा है, स्किन टेस्टिंग रखा है, तो उस तरह से इनवाइट करिए कि हमने अपने घर पे जो है ब्यूटी के ऊपर, स्किन के ऊपर, हेयर केयर के ऊपर एक सेशन रखा है, एक एक्सपर्ट आ रहे हैं VLCC Wellscience से, जो आपको बताएँगे और वो आपका जो है स्किन टेस्ट भी करके बताएँगे, हेयर एंड स्किन की आपकी स्किन ड्राई है, नॉर्मल है, और किस तरह के प्रोडक्ट आपको यूज करने चाहिए, और आयुर्वेदा सॉल्यूशन के बारे में बताएँगे। इसमें करीब एक घंटे का समय लगेगा और तो आप आए। तो, तो ये सस्पिशन नहीं रखना, पाँच मिनट के लिए आ जाइए, दस मिनट के लिए आइए, और उनको बताइए एजेंडा क्या है, ये बहुत जरूरी। तो ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है नए लोगों को समझाना कि किस तरह से इनवाइट करना है। तो वन टू वन किया, वहाँ से उनको ज्वाइन कराया, फिर उनको होम मीटिंग के बारे में बताया, ब्यूटी हेल्थ वर्कशॉप के बारे में बताया, ठीक है ना। और उनको फिर आप जूम ट्रेनिंग की ओर लाइए, मॉर्निंग इवनिंग, ताकि वो जो है सीखे सीखे प्रोडक्ट के बारे में, प्रोडक्ट की नॉलेज लें, उनको बिलीफ बिल्ड होए। और फिर उनको मंथली सेमिनार में लेके आइए, वहाँ पे वो माहौल देखेंगे, रिकग्निशन देखेंगे। फिर हम लोग मंथली जो है दो महीने में एक बार एलडीपी लीडरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम करते हैं, जहाँ पे फुल डे का प्रोग्राम होता है, और फिर हर तीन महीने बाद रेजिडेंशियल ट्रेनिंग प्रोग्राम आरटीपी होता है। तो ये हमारा पूरा सिस्टम है। वन टू वन से होम मीटिंग की ओर लाए, होम मीटिंग से उनको मंथली सेमिनार में लाए, जूम मीटिंग में लाए। तो इस तरीके से जो व्यक्ति प्रोसेस में इन्वॉल्व रहेगा वो आपके साथ टिका रहेगा, जुड़ा रहेगा और आगे बढ़ता रहेगा। जो लोग कंज्यूमर है, एक सबसे बड़ी गड़बड़ लोग क्या करते हैं कि मैंने किसी को बताया, उनको मैंने प्रोडक्ट बताया और वो प्रोडक्ट मैंने दिया और मैंने उनकी ज्वाइनिंग डाल दी। देखिए, जो लोग बिजनेस नहीं करना चाहते उनकी ज्वाइनिंग मत डालिए, उनको अपनी आईडी पे खरीदिए और उनको प्रोडक्ट देते रहिए। एक तो आपका पर्सनल बढ़ जाएगा, क्योंकि आईडी पे जब आप डालेंगे तो दस हजार सेल्स वॉल्यूम का ऑर्डर जब आप आपकी टीम के द्वारा जनरेट हो जाएगा तो आपको छह परसेंट मिलेगा, तो आपके अपने ऑर्डर का छह परसेंट मिलेगा, नंबर वन। दूसरा, आपका ऑर्डर वीक साइड में चला जाएगा तो बैलेंस, तो आपकी वो बैलेंसिंग भी करेगा। हाँ, जो बिजनेस करना चाह रहे उसकी डालिए, वरना प्रॉब्लम क्या था, क्या होती है, आपका हेल्थ चार्ट खराब हो जाता है। आप कहते हो यार इस महीने तो मेरी, पिछले महीने मेरी टीम में बीस, मैं किसी का देख रहा था जैसे पिछले महीने बीस ज्वाइनिंग थी, इस महीने क्या हुआ, दस ज्वाइनिंग रह गई। ये बीस लोग कहाँ गए? क्यों? क्योंकि वो बीस लोग बिजनेस करने नहीं आए थे, वो तो कंज्यूमर थे, उन्होंने तो प्रोडक्ट लिया था। मगर क्या था कि भाई एक बैग का ऑफर था, हमने वो बैग को क्वालिफाई करना था, तो हमने सब कंज्यूमर के ऑर्डर डाल दिया। अगले महीने क्या हुआ, वो जीरो हो गया। कंपनी जब ये रिक्रूटमेंट की ऑफर देती है आपको, तो ये जो ऑफर्स होते हैं ये बेसिकली ये होता है कि हम जेन्युइन रिक्रूटमेंट को आगे बढ़ाएं, तो आपकी टीम बढ़े। ये नहीं कि हमने अपने ऑर्डर को या कंज्यूमर की आईडी डाल दी और अगले महीने बैग तो क्वालिफाई हो गया, मगर आपका हेल्थ चार्ट में दिखा रहा है जी पिछले महीने तो बीस लोग ज्वाइन हुए थे, इस बार दस। अगर ये बीस लोग बिजनेस करने आए थे तो ये बीस के द्वारा अब हमारे पास चालीस ज्वाइनिंग होनी चाहिए इस बार, क्योंकि पिछली बार इन बीस के बिना हमने बीस ज्वाइनिंग लाए थे, अब तो हमारी टीम में बीस लोग और आ गए, तो हमारे पास करीब चालीस ज्वाइनिंग होनी चाहिए या तीस होनी चाहिए, बीस की दस तो नहीं होनी चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ज्वाइनिंग कंपनी का ऑफर जब यूज करें तो रिक्रूटमेंट के लिए ही उसको यूज करें, जेन्युइन रिक्रूटमेंट के लिए यूज करें, खाली कंज्यूमर मत करिए। ये बैग वैग क्वालिफाई करने के लिए ज्वाइनिंग कंज्यूमर की मत डालिए, जेन्युइन रिक्रूटमेंट करिए बिजनेस बिल्डर का, तो आपका बिजनेस जो है बहुत ही अच्छा रहेगा। और सबसे बहुत जरूरी है जो हम डेली बेसिस पे करते हैं वो हमारा फ्यूचर शेप करता है, ठीक है। ये मत सोचिए एक महीने में क्या हो सकता है। हाँ, गोल बनाइए, अपने एनुअल गोल बनाइए, साल के गोल बनाइए, मंथली गोल बनाइए, वीकली गोल बनाइए। उसके बाद फोकस करिए कि भाई हमारे घर में तो मतलब हर घर में हर बाथरूम में हैंड वॉश चाहिए, सबसे ज्यादा तो यही कंज्यूम होता है। मगर इसको भी नहीं यूज बोलना, बोले नहीं यार मैं तो बाजार से लेके आऊंगा, वो छोटा सा पैकेट मिल जाता है, सस्ता होता है। देखिए, आप दस बीस रुपए बचा के जिंदगी नहीं बदलने वाले। पहली बात तो ये क्वालिटी है, आयुर्वेदा बेस्ड है, आपके हाथ को नुकसान नहीं पहुंचाएँगे, पैराबेन फ्री है, सल्फेट फ्री, इस चीज की वैल्यू है ना। आयुर्वेदा हर्ब्स उसके अंदर होते हैं, एलोवेरा होता है, ये होता है, लेमन होता है, ये सब चीजें क्वालिटी, क्वालिटी की कीमत होती है। और दूसरी बात है कि भाई चलो आपने दो हैंड वॉश बाजार से ले ली भी, पचास रुपए बचा भी लिया आपने सस्ते प्रोडक्ट लेके, खराब प्रोडक्ट लेके, तो क्या हुआ? जैसे हमारा डिश वॉश, अभी कंपनी सोच रही है बनाए ना बनाए, क्योंकि बहुत लोग कम लोग यूज करते हैं। अब वो जो हम कपड़े धोने की, जो बर्तन धोने की टिकिया बाजार से लेके आते हैं दस रुपए की, उसके अंदर कास्टिक ही कास्टिक होता है। वो कास्टिक हमारे बर्तनों में थोड़ा बहुत तो लगा रह जाता है और वो अंदर जाता है, दुनिया भर के केमिकल नुकसान पहुंचाते हैं। या फिर डिश वॉश का थोड़ा सा कुछ बूंदे चार पांच एम एल डालो आप, और उस चार पांच एम एल से आपके एक दिन के बर्तन जो धुल जाते हैं। ये लगते महँगे, महँगे होते नहीं है क्योंकि ये डाइल्यूट होते हैं, मगर लोग नहीं खरीदते हैं। फिर कंपनी कहती है ठीक है भाई, तुम बोलते तो बहुत ही होम केयर लाओ, अब जो है ठीक है हम बंद कर देते। देखो कंपनी तो सिंपल, हमने वो तो हमने फाइल देखी है कि कौन सा मैक्सिमम सेलिंग है, कौन सा हमारा कम सेलिंग है, क्योंकि कंपनी का तो क्या है, सब वेयर हाउस में लाखों रुपए का सामान फंसा रहता है। तो वो बहुत जरूरी है, क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग का जो पहला ऑब्जेक्टिव है फ्रेंड्स, वो है हंड्रेड परसेंट कंज्यूमर बनना। और डाटा दिखाता है कि सारे लोग हंड्रेड परसेंट कंज्यूमर नहीं है, नहीं तो सेल आपकी कितनी बड़ी हो, क्योंकि सेलेक्टिव लिसनिंग करते हैं, हम ये करेंगे, ये नहीं करेंगे, ये करेंगे, ऐसे नहीं होता। We have to lead by example, ये बहुत जरूरी, ये बहुत जरूरी है, ठीक है। The most powerful leadership tool you have is your own personal example. Leadership का सबसे बड़ा जो टूल आपके पास है, जो सबसे बड़ी ताकत आपके पास है कि हमें we have to lead by example, ये बहुत जरूरी है फ्रेंड्स। हर प्रोडक्ट लॉन्च, प्रोडक्ट कंपनी इतने जोश से लाती है, बहुत लोग बहुत अच्छा उठाते हैं। कंपनी ला कहती है दस के साथ दो फ्री मिलेगा, मतलब twenty percent discount, twenty percent offer, फिर वो आपके कंसिस्टेंसी में जा रहा है, वो आपके मिनी स्टॉक पॉइंट में जा रहा है, अरे साठ सत्तर परसेंट का प्रॉफिट मिल रहा है, मगर उसमें भी पार्टिसिपेट नहीं करते लोग। अरे मेरे को नहीं चाहिए। याद रखिए हर प्रोडक्ट आपको नहीं चाहिए, मगर आपकी फैमिली को चाहिए हो सकता है, आपके कंज्यूमर को चाहिए हो सकता है। खरीदेंगे, यूज करेंगे, तभी तो शेयर कर पाएँगे। ये छोटी सोच से जीवन में छोटे ही रिजल्ट मिलते हैं। अगर हमें बड़ी कामयाबी चाहिए, पहले हमें अंदर से बड़ा बनना पड़ेगा। अगर मुझे लाखों कमाना है, मेरे को अपने अंदर की सोच को एक ऐसे व्यक्ति का बनाना है जो लाखों रुपए कमाता है। अगर मेरी सोच एक दस हजार रुपए कमाने वाले व्यक्ति की रहेगी, मेरी जो हरकतें हैं, वो कार्यशैली, सोच एक दस हजार रुपए महीने की वाले व्यक्ति की रहेगी, तो मैं कभी लाखों रुपए नहीं कमाऊँगा।
या तो ये भी बहुत जरूरी है, we have to lead by example. Hundred percent consumer बनना और साथ में प्रोडक्ट को आप साथ में जो है हर प्रोडक्ट लॉन्च में पार्टिसिपेट करना बहुत जरूरी है। And we have to focus on what you what we want. Yes, when you focus on problems you will have more problems, when you focus on possibility you will have more opportunity. जब हम प्रॉब्लम पे फोकस करते हैं हमें प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम नजर आती है। कई लोगों का आपने देखा होगा, आपकी टीम में भी ऐसे लोग होते हैं, बस उनको तो एक चीज चाहिए कि रोज एक मुद्दा मिल जाए उनको, जिस मुद्दे को लेके वो अपना युद्ध शुरू कर दें, अपलाइन डाउनलाइन कंपनी मैनेजमेंट से शुरू कर दें। बस सुबह से शाम तक जब उनके दो चार झगड़े हो जाते हैं तो उनका जो है उनका दिन सार्थक हो जाता है। परिणाम क्या है? परिणाम कुछ नहीं है। मगर जो लोग पॉसिबिलिटी के ऊपर फोकस करते हैं वो देखते हैं कि ठीक है, ये चैलेंज है, ये मुश्किल है, इस पे कैसे रास्ता आ, किया जाए। तो what we focus upon, what we that is what we get. तो हमेशा हमारे इसलिए बोलते हैं अपने गोल्स पे हमें फोकस रहना चाहिए, क्योंकि जब हम अपने गोल्स पे, अपने लक्ष्य पे फोकस रहते हैं तो फिर हमें और लोगों की आवाजें नहीं सुनाई देती, हमें डिस्ट्रैक्शन नहीं होता, क्योंकि हम फोकस्ड हैं। जब हम गोल पे फोकस नहीं होते फिर हमें दुनिया की आवाजें सुनाई देती। छोटी छोटी ऑब्स्टिकल जो है, छोटे छोटे हिंड्रेंसेस, छोटे छोटे रुकावटें हमारे बड़े सपने, बड़े लक्ष्य से हमें दूर ले जा सकती है। यस, हम जिस भी चीज पे फोकस करते हैं वही बड़ी हो जाती है। हम संभावनाओं पे फोकस करेंगे, अपने गोल पे फोकस करेंगे, वो बड़ा हो जाएगा। हम प्रॉब्लम पे फोकस करेंगे, मुश्किलों पे फोकस करेंगे, रोड ब्लॉक पे फोकस करेंगे, वो बड़ा है। ये हमारी आँखें मैग्नीफाई करती हैं, ठीक है। अब हमें हमें सोचना है हमें किस चीज को मैग्नीफाई करना है, किस चीज को बड़ा करना है। प्रॉब्लम को बड़ा करना है तो प्रॉब्लम पे फोकस करते हैं, वो बड़ी होती जाएगी, मजा आएगा। सॉल्यूशन में फोकस <laughs> मैं भी अपने डाउनलाइन को सपोर्ट नहीं करता। अरे वो अगर अच्छी अपलाइन नहीं है तो आप तो अच्छी अपलाइन बन जाइए ना। यस, अब एक घर में एक, एक पिताजी थे, बहुत ज्यादा शराब पीते थे, तो उनकी बहुत ज्यादा शराब पीने से डेथ हो गई। तो दो बच्चे थे उनके, एक ने बहुत शराब पीनी शुरू कर दी और एक ने बिल्कुल शराब को हाथ भी नहीं लगाया। तो जिसने शराब बहुत पीता था, किसी ने पूछा तुम इतनी शराब क्यों पीते हो? कहता मेरे पिताजी पीते थे तो मैं भी पीता हूँ। दूसरे ने कहा भाई आप आप क्यों नहीं पीते? कहते नहीं मैंने देखा इसका नुकसान क्या है तो मैं नहीं करना चाहता। अब वही इंपॉर्टेंट है कि हम क्या करते हैं। तो आपकी अपलाइन अगर अच्छी सपोर्ट कर रही है बहुत अच्छी बात है, उसको thank you करिए, गॉड को thank you करिए। अगर अपलाइन नहीं सपोर्ट कर रही है कोई बात नहीं, इंतजार मत कर, आप तो अच्छे अपलाइन बन जाइए ना, ये इंपॉर्टेंट है, है ना, ये बहुत जरूरी है।
तो हमें ढूंढना है प्राइम मोटिवेटिंग फैक्टर। मैं एक चीज देखता हूं, क्या आपका जो है बड़े इवेंट में, सेमिनार में रिकग्निशन पा, पाना प्राइम मोटिवेटिंग फैक्टर है? क्या नेशनल इंटरनेशनल ट्रिप पाना आपका प्राइम मोटिवेटिंग फैक्टर है? कई लोगों का मैं देखता हूँ प्राइम मोटिवेटिंग फैक्टर तो गिफ्ट पाना होता है कि जी ये रिक्रूटमेंट का गिफ्ट ले लूं मैं, ये परचेज का गिफ्ट ले लूं मैं, और वो जब वो गिफ्ट हासिल कर लेते हैं उसके बाद शांति, ठंडा कि यार इस बार तो मेरी टीम काम नहीं कर रही क्योंकि इस बार तो कंपनी ने कोई गिफ्ट नहीं दिया। याद रखिए ये सब छोटे-छोटे पड़ाव ये करने हैं, क्योंकि कंपनी आपको एक सिस्टम और प्रोसेस में डाल रही है। हमारा प्रोसेस क्या, ईगल, कि आप रिक्रूटमेंट करिए और पर्सनल परचेज करिए। इसलिए कंपनी के जो ऑफर्स आते हैं या तो वो रिक्रूटमेंट बढ़ाने के लिए होते हैं या पर्सनल परचेज बढ़ाने के लिए होते हैं। ये करना है, मगर this is not the only objective. कई लोग इसी को मंजिल मान लेते हैं, ये मंजिल नहीं है, ये छोटा सा पड़ाव है। ये आपका माइंडसेट को एक प्रोसेस में डालने का पड़ाव है। आपका और हमारा प्राइम मोटिवेटिंग फैक्टर होना चाहिए कि मेरे और मेरे परिवार के लिए एक बेहतरीन जिंदगी, उनको एक best of life, best of comfort month after month मिले। अगर आपका प्राइम मोटिवेटिंग फैक्टर है अपने और अपनी, अपनी फैमिली को एक बहुत बढ़िया जीवन देना, जो, जो फुल ऑफ लग्जरीज हो, फुल ऑफ कंफर्ट हो, तो आप लंबा काम करेंगे। अगर आप केवल कहेंगे बैग आया तो मैंने काम किया, बैग नहीं आया तो मैंने काम नहीं किया, तो फिर नहीं बढ़ेगा। ये हासिल करने में, ये नहीं कह रहा हूं आप बोलोगे बाली जी बोले भाई ये छोटे छोटे ये टारगेट बना, ये करो, क्योंकि कई लोग देखिए इसमें भी एक फर्क पड़ जाता है। एक आदमी सोचता है यार चलो मैंने अगर कर भी लिया तो क्या होगा, एक बैग ही तो मिलेगा, वो तो मैं वैसे भी खरीद सकता हूं। दूसरा आदमी सोचता है कि यार बैग का ऑफर आ गया, अब मैं अपनी टीम में सौ लोगों को क्वालिफाई कराता हूं। यार सौ लोग जब जो सब जब सौ लोग दो ज्वाइनिंग कराएंगे तो मेरी टीम में दो सौ ज्वाइनिंग हुई। जब वो पांच हजार एसपी यानी कि दस हजार रुपए की सौ लोग करेंगे तो मेरी टीम में जो है सौ दस हजार इंटू सौ कितना, दस हजार इंटू सौ कितना हो गया, दस लाख। मेरी टीम में दस लाख की सेल हो जाएगी। देखिए दो अप्रोच है, हर समय हमारा दिमाग दो तरीके से चलता है। एक आदमी कह रहा है यार मेरे खरीदने ना खरीदने से, बैग अचीव करने से क्या मिलेगा, दो रिक्रूटमेंट कराने से क्या होगा। दूसरा कहता है अगर मैंने सौ लोगों को टीम में करा दिया तो मेरी सेल तो दस लाख हो जाएगी, वही बैग, मगर दो डिफरेंट अप्रोच और, और दो डिफरेंट अप्रोच तो दो, दो डिफरेंट आउटकम। ये डायरेक्ट सेलिंग है, ये नेटवर्क मार्केटिंग है कि कैसे हम इन अपॉर्चुनिटीज को यूज करें।
True motivation comes from within. No one can hand it to you and no one can take it away. जो ट्रू मोटिवेशन है वो अंदर से आता है, कोई आपसे ले छीन नहीं सकता और कोई आपको दे भी नहीं सकता। मोटिवेशन का मतलब ही होता है मोटिव इन एक्शन। आपका जो मकसद है जब वो एक्शन में आता है तो वो मोटिवेशन। इसलिए अपना प्राइम मोटिवेट फैक्टर बड़ा रखिए, छोटा मत रखिए। छोटे छोटे गोल्स को हासिल करिए और बड़े बड़े लक्ष्य अपने पहुंचिए। और अगला इंपॉर्टेंट है सोच के सोचो। जो हम सोचते हैं वही हम उस पर ही हम एक्शन करते हैं। जैसा हम एक्शन करते हैं वैसा ही हमें रिजल्ट आता है। पॉजिटिव सोचेंगे, पॉजिटिव एक्शन करेंगे, पॉजिटिव रिजल्ट आएगा। नेगेटिव सोचेंगे, नेगेटिव एक्शन लेंगे, नेगेटिव रिजल्ट आएगा। और मेरी बहुत पसंदीदा लाइन है, you can not have a positive life and a negative mind. मैंने कुछ लोगों को देखा है पिछले 20-22 साल के करियर में, उनके अंदर हमेशा नेगेटिविटी भरी रहती है लोगों के प्रति, बिजनेस के प्रति, औरों के प्रति। तो मैंने देखा बाद में ना केवल उनके बिजनेस खराब हुए, उनकी अपनी पर्सनल, पर्सनल हेल्थ भी खराब हो गई। यस, क्योंकि नेगेटिविटी एक टॉक्सिन की तरह, एक जहर की तरह, वो ना केवल हमारे बिजनेस को।